आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर जल्दी से सामाजिक विज्ञान का वायरल सब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइए, तो लीजिए हम लेकर आ गए हैं सामाजिक विज्ञान का वायरल सब्जेक्टिव क्वेश्चन। और यह वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी वायरल क्वेश्चन देखने का जरूरत नहीं है, क्योंकि यह वाला क्वेश्चन खुद अपने आप में वायरल है। इस वीडियो में हम आपको जितने सारे भी क्वेश्चन बताएंगे सारे क्वेश्चन अपने आप में वायरल हैं। तो सभी लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देख लीजिए। अगर जल्दी जल्दी में देखना है तो वीडियो को फास्ट करके देख लीजिए, लेकिन पूरा जरूर देख लीजिए, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, आपके परीक्षा में पूछे जाने की सौ प्रतिशत संभावना है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं, लेकिन इसके पहले जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और पूरे परीक्षा तक हम आपको पूरा पूरा हेल्प कर सकें। तो जल्दी जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं सीधे पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ। तो पहला नंबर क्वेश्चन भूगोल से है और भूगोल का पहला क्वेश्चन क्या है आप लोग देख लीजिए। भूगोल का सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है कि ह्रासोन्मुख वन संपदा के कारणों का उल्लेख करें। देखिए, ह्रासोन्मुख वन संपदा के कारणों का उल्लेख करने का मतलब हुआ कि वनों का ह्रास जो हो रहा है इसका मूल कारण क्या है, इसके बारे में आपको उल्लेख करना है। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कि किसी भी प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र के तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत पर वन आच्छादित होना चाहिए। कहने का मतलब कि किसी भी राज्य के कम से कम कुल भूभाग का तैंतीस प्रतिशत भाग पर वन होना चाहिए। लेकिन पचास से साठ वर्षों में वनों के ह्रास में तेजी से वृद्धि हुआ है। क्यों वृद्धि हुआ है? क्योंकि वनों का दोहन बहुत अधिक हो रहा है इधर विगत पचास से साठ वर्षों में। आज नया वन लगाने, उद्योगों का विकास, कृषि वानिकी पर बल दिया जा रहा है और उद्योगों को लगाने के लिए, कृषि कार्य करने के लिए वन को ही साफ करके खेती बनाया जा रहा है, उद्योग धंधे के लिए उद्योग खड़ा किया जा रहा है। चलिए इसके बारे में हम आपको आगे विस्तार से बताते हैं कि वनों के ह्रास का मुख्य तीन कारण क्या है। तो देख लीजिए, सबसे मुख्य कारण है बढ़ती जनसंख्या। सबसे मुख्य कारण क्या है? बढ़ती जनसंख्या है। जाहिर सी बात है कि जब जनसंख्या बढ़ेगा तो जनसंख्या, बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए कृषि भूमि चाहिए, क्योंकि उसको अनाज कहाँ से मिलेगा। उसके अलावा रहने के लिए आवास चाहिए, उसके अलावा उसके रोजगार के लिए उद्योग चाहिए, और यह सारे चीज जो होते हैं वह वन को ही काट करके बनाया जाता है, चाहे कृषि भूमि हो, चाहे आवास हो, चाहे फिर उद्योग हो, कृषि को ही साफ करके बनाया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि तेजी से बढ़ती जनसंख्या के कारण मानव के लिए कृषि भूमि, आवास, उद्योग के लिए और अधिक भूमि की आवश्यकता ने वनों को कम किया, यानी कि वनों का ह्रास हो रहा है कृषि भूमि के लिए, आवास के लिए, उद्योग के लिए, इस प्रकार से भी वनों का ह्रास हो रहा है। तो सबसे पहला कारण बढ़ती जनसंख्या हो जाएगा। अब दूसरा कारण हो जाएगा जलावन के लिए। आप सभी लोग जानते होंगे कि खाना बनाने के लिए या फिर बड़े बड़े उद्योगों में भी लकड़ियों को जलाने के लिए उपयोग में लिया जाता है, और लकड़ी कहाँ से आते हैं? वन से आते हैं। तो जाहिर सी बात है कि लकड़ी के लिए वन को काटा जाएगा और जब वन को काटा जाएगा तो वन का ह्रास होगा। तो जलावन के लिए वाले पॉइंट में हम लोग क्या लिख देंगे कि कई कुटीर एवं छोटे उद्योगों के लिए ईंधन का प्रयोग लकड़ी के रूप में किया जाता है। खाद्यसारी उद्योग एवं खाना बनाने आदि के लिए भी भारी मात्रा में वनों की कटाई की जाती है। यानी कि उद्योग में तो इसका उपयोग होता ही है लकड़ी का, इसके अलावा खाना बनाने में भी लकड़ी का उपयोग होता है, जिससे कि वनों की कटाई की जाती है। दो पॉइंट हम आपको बता दिए, पहला बताए जनसंख्या वृद्धि और दूसरा बताए जलावन के लिए। उसके बाद जो तीसरा नंबर पॉइंट है वह है पशुचारण एवं अवैध कटाई। आप सभी लोग जानते होंगे कि पशुचारण से भी और अवैध कटाई से भी वनों का ह्रास हो रहा है। कैसे हो रहा है आप लोग देखिए, कह रहा है कि जो प्रदेश के वनवासी होते हैं वह वनों पर सर्वप्रथम अपना अधिकार समझते हैं, यानी कि जो वनों के आसपास वाले लोग रहते हैं वह वनों पर अपना अधिकार समझते हैं। लोग अपने मवेशियों को खुलेआम चारण हेतु वनों में छोड़ देते हैं। मवेशियों कहने का मतलब कि गाय भैंस जितने सारे भी पालतू जानवर होते हैं जो चरगाह में जाते हैं चरने के लिए, उनको खुलेआम रूप से वनों में छोड़ दिया जाता है, जिसके कारण वनों का ह्रास होता है और खास करके छोटे पौधों का विनाश हो जाता है, क्योंकि जितने सारे भी छोटे छोटे पौधे रहते हैं सभी को मवेशी खा जाता है, कुछ को कुचल देता है, जिससे भी वनों का ह्रास हो रहा है। और अवैध रूप से वनों को काटकर आसपास के चीरा घरों में लकड़ी के लट्टे बना करके बेच देते हैं। आसपास के चीरा घरों, चीरा घरों कहने का मतलब कि जहां पर मुर्दा जलाया जाता है और मुर्दा को जलाने में बहुत अधिक लकड़ी को जलाया जाता है और वहां पर लकड़ी कहां से आता है तो वनों को काट करके ले जाया जाता है। तो इस प्रकार से भी वन का ह्रास हो रहा है। तो कुल तीन पॉइंट बताए जिसके माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि वनों का ह्रास किस प्रकार से हो रहा है। सबसे पहले बताए बढ़ती हुई जनसंख्या, दूसरा बताए जलावन के लिए, और उसके बाद थर्ड नंबर बताए कि पशुचारण और अवैध कटाई से भी वनों का ह्रास हो रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस क्वेश्चन को भली भांति समझ गए होंगे। चलिए अब दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, धात्विक तथा अधात्विक खनिजों में अंतर बतावे। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। धात्विक और अधात्विक खनिज में क्या अंतर होता है, आपको अंतर बताना है। तो देखिए, जिस खनिज में धातु प्रमुखता से पाए जाते हैं उसे धात्विक खनिज कहते हैं। सबसे पहले आपको क्या कहना है, धात्विक खनिज का परिभाषा, जिस खनिजों में धातु प्रमुखता से पाए जाते हैं यानी कि धातु अधिक पाए जाते हैं उन्हें धात्विक खनिज कहते हैं। धात्विक खनिज दो प्रकार के होते हैं, धात्विक खनिज दो प्रकार के होते हैं, पहले हम आपको बता चुके हैं, इसलिए बस एक बार प्रैक्टिस करवा रहे हैं, आप लोग का भी रिवीजन हो जाएगा। अगर नहीं जानते हैं तो अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा और इससे आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। धात्विक खनिज दो प्रकार के होते हैं, लौह युक्त खनिज और दूसरा होता है अलौह युक्त खनिज। तो चलिए पहले हम आपको लौह युक्त खनिज के बारे में बता देते हैं कि धात्विक खनिज दो प्रकार के होते हैं, पहला लौह युक्त, दूसरा अलौह युक्त। तो लौह युक्त क्या होता है, ऐसे खनिजों में लोहे का अंश होता है। जो लौह युक्त खनिज होते हैं इसमें लोहे का अंश विद्यमान रहता है। जैसे क्या होता है, लौह अयस्क, मैग्नीज, निकेल इत्यादि। उदाहरण आपको हर हाल में लिखना है। हम हर एक क्लास में, हर एक वीडियो में आपको समझाते हैं कि जब भी परिभाषा लिखिए उसके साथ उदाहरण जरूर लिखिए, क्योंकि उदाहरण लिखने से आपको पूरा नंबर मिलता है और अगर उदाहरण नहीं लिखिएगा तो आपको आधा अधूरा नंबर मिलेगा। इसलिए हर हाल में आप उदाहरण जरूर लिखिएगा। तो लौह युक्त आप लोग समझ गए कि ऐसे खनिजों में लोहे का अंश होता है, यानी कि वैसा खनिज जिसमें लोहे का अंश विद्यमान रहता है उसे लौह युक्त खनिज कहते हैं, जैसे लौह अयस्क, मैग्नीज, निकेल इत्यादि। उसके बाद दूसरा होता है अलौह युक्त खनिज, जिसमें कि लोहे का अंश होता है लेकिन बहुत काफी कम मात्रा में होता है, काफी कम मात्रा में लोहे का अंश मौजूद होता है या फिर न के बराबर होता है, उसे अलौह युक्त खनिज कहते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे।
ऐसे खनिज जिसमें लोहे का अंश काफी कम मात्रा में होता है उसको अलौह युक्त खनिज कहते हैं, जैसे टीन होता है, सोना होता है, चांदी होता है इत्यादि होता है। जिन खनिजों में धातु नहीं मिलते हैं उसे अधात्विक खनिज कहा जाता है, जैसे अबरक, कोयला इत्यादि। अबरक, कोयला इत्यादि। देखिए शुरू में ही हम आपको बताएं खनिज दो प्रकार के, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज हम आपको बताएं कि दो प्रकार के होते हैं, लौह युक्त खनिज और अलौह युक्त खनिज। उसके अलावा दूसरा नंबर पॉइंट बताएं अधात्विक खनिज, जिस खनिजों में धातु नहीं मिलते हैं उसे अधात्विक खनिज कहा जाता है, जैसे अबरक हो गया, कोयला हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में अंतर आप लोग अब भली भांति लिख दीजिएगा। चलिए अब दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी थर्ड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं। हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरे भूगोल का यह सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, तो देखिए हरित क्रांति से आप लोग क्या समझते हैं इसके बारे में हम आपको थोड़ा बताते हैं विस्तार रूप से। 1960-1970 के दशक में कृषि के अंतर्गत एक पैकेज लाई गई। क्यों लाई गई? क्योंकि उस समय देश में बहुत भारी अकाल पड़ गया था और इसी कारण से सरकार को एक पैकेज लाना पड़ा जिसमें कृषि में हरित क्रांति की शुरुआत हुई। पंजाब और हरियाणा के क्षेत्रों में बाहर से यानी कि विदेशों से बीज मंगा करके पंजाब और हरियाणा के किसानों को दिया गया था ताकि अधिक से अधिक उत्पादन हो सके। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ के दशक में, उन्नीस सौ साठ सत्तर के दशक में भी आप बोल सकते हैं, लेकिन ईस्वी सन उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो किस प्रकार से हम लोग लिखेंगे, 1960-70 के दशक में कृषि के अंतर्गत एक पैकेज लाई गई जिसमें कृषि में हरित क्रांति की शुरुआत हुई। इसके अंतर्गत संकर किस्म का उन्नत बीज, उन्नत बीज, रासायनिक खाद, सिंचाई की व्यवस्था, कीटनाशक आदि का उत्पादक प्रयोग कर खाद्य उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि की गई। यानी कि बीज से लेकर के उत्तम किस्म का बीज तो किसानों को दिया ही गया, इसके अलावा रासायनिक खाद भी दिया गया, सिंचाई का उत्तम व्यवस्था किया गया, कीटनाशक का प्रयोग किया गया ताकि अधिक से अधिक मात्रा में उत्पादन हो सके। और एकाएक क्या हुआ कि खाद्य उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि की गई तथा खाद्य सुरक्षा में यह मील का पत्थर साबित हुआ। इस क्रांति को आगे बढ़ाने में सहकारिता विभाग पर भारत सरकार ने काफी ध्यान दिया। देखिए जो सहकारिता विभाग होता है वह कृषि कार्य से ही संबंधित विभाग होता है। जितने सारे भी कृषि कार्य के काम किए जाते हैं वह सहकारिता विभाग में ही होता है। हर एक राज्य में सहकारिता विभाग होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ कृषि कार्यों पर अपना नियंत्रण रखता है। तो क्या किया कि भारत सरकार ने सहभागिता विभाग पर काफी अधिक ध्यान दिया। हरित क्रांति से फसलों के पैदावार में काफी वृद्धि हो गई, इससे साधन उत्पादन में भारत आत्मनिर्भर हो गया। तो कुल मिलाकर के आप लोग हरित क्रांति के बारे में समझ गए होंगे कि हरित क्रांति क्या है। 1960-70 के दशक में कृषि के अंतर्गत एक पैकेज लाई गई जिसमें कृषि में हरित क्रांति की शुरुआत हुई। इसके अंतर्गत संकर किस्म का उन्नत बीज, रासायनिक खाद, सिंचाई, कीटनाशक आदि का उत्पादक प्रयोग कर खाद्य उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि की गई। यहाँ पर आप लोग अप्रत्याशित कहने का मतलब समझिएगा। अप्रत्याशित कहने का मतलब होता है कि जितना अंदाजा लगाया गया था उससे भी कहीं अधिक वृद्धि हुआ। उत्पादन में उससे भी कहीं अधिक वृद्धि हुआ तथा खाद्य सुरक्षा में यह मील का पत्थर साबित हुआ। इस क्रांति को आगे बढ़ाने में भारत सरकार का जो सहकारिता विभाग था वह भी काफ़ी ध्यान दिया। हरित क्रांति से फसलों के पैदावार में काफ़ी वृद्धि हुई। इससे साधन उत्पादन में भारत आत्मनिर्भर हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग हरित क्रांति के बारे में अगर आपके परीक्षा में आता है तो अब आप लोग बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही आसानी से लिख दीजिएगा। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पर 24 लिखा गया, चौथा होगा। चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जल प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपायों का उल्लेख करिए, यानी कि क्या-क्या उपाय कर करके हम लोग जल प्रदूषण को प्रदूषित होने से बचा सकते हैं। जल प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपाय का उल्लेख करना है। तो चलिए इसका जवाब हम लोग लिखेंगे। तो जल प्रदूषण रोकने के प्रमुख लिखेंगे कि जल प्रदूषण रोकने के प्रमुख उपाय हैं या फिर जल प्रदूषण रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। सबसे पहला हो जाएगा कि शहरों या फिर नगरों का जो कूड़ा करकट होता है, मल आदि होता है, उसको निकटवर्ती नदियों अथवा जलाशयों में उपचारित कर गिराना, यानी कि उसको नदी में गिराइए लेकिन उसको उपचारित कर करके गिराइए, उसको अच्छे तरीके से छान करके गिराइए। पहला, सबसे पहला जल प्रदूषण रोकने का उपाय। दूसरा हो जाएगा कि कल कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट रासायनिक पदार्थों को जलाशयों या नदियों में नहीं गिरने देना, क्योंकि कल कारखानों से निकलने वाले जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वह बहुत विषैला पदार्थ होते हैं। अगर सीधे सीधे उसको नदी में गिराया जाता है, क्योंकि नदी का पानी बहुत सारे मवेशी भी पीते हैं, इसके कारण क्या होता है कि जल प्रदूषण हो जाता है और मवेशी की मृत्यु भी हो जाती है। इसके कारण से कल कारखानों से निकलने वाले जो अपशिष्ट रासायनिक पदार्थ होते हैं उसको सीधे सीधे नदियों या फिर जलाशयों में नहीं गिराना चाहिए। चलिए अगला पॉइंट, अगला पॉइंट है कि तालाबों एवं खेतों में कम से कम कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करना चाहिए। आजकल क्या होता है, पैदावार बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक कीटनाशक दवाओं का प्रयोग किया जाता है, जो कि बिल्कुल कम कर देना चाहिए। तालाबों एवं खेतों में कम से कम कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करना चाहिए। अब चौथा पॉइंट है कि महासागरों में परमाणु बम परीक्षण आदि के प्रयोग पर रोक लगा देना चाहिए। जो परमाणु बम परीक्षण होता है वह महासागरों में होता है, समुद्र में होता है, क्योंकि समुद्र बहुत बड़ा एरिया होता है। वहां पर अगर परमाणु बम का परीक्षण किया जाता है तो बाहर के जो आबादी होता है उस पर कोई ज़्यादा खास असर नहीं पड़ता है। इसलिए महासागरों में परमाणु बम परीक्षण जो होता है उस पर रोक लगा देना चाहिए, क्योंकि उससे बहुत अधिक मात्रा में जल का प्रदूषण होता है। और उसके बाद फिर पांचवा पॉइंट हम लोग लिख देंगे कि जल प्रदूषित न करने के लिए लोगों में जागरूकता पैदा करना सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट पांचवा पॉइंट ही है, क्योंकि अगर आप कितनों उपाय कर लीजिएगा लेकिन लोगों में जागरूकता नहीं है तो आपको लाख मना करने पर भी वह करने से बाज नहीं आएंगे, वह सारे काम करेंगे जिससे कि जल प्रदूषण होगा। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण है कि सभी लोगों में जागरूकता पैदा करना कि किस प्रकार से जल प्रदूषण को रोका जा सके। तो उम्मीद करते हैं कि जल प्रदूषण के प्रमुख कारण क्या-क्या होते हैं आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए, शहरों या फिर नगरों का जो कूड़ा करकट होता है उसको जलाशयों में उपचारित करके गिराना, जो कल कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थ होता है उसको नदियों में नहीं गिरने देना। उसके बाद फिर तीसरा पॉइंट बताया कि तालाबों एवं खेतों में कम से कम कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करना।
उसके बाद चौथा पॉइंट बताए कि महासागरों में परमाणु बम परीक्षण आदि करने पर रोक लगा देना। और उसके बाद पांचवा है कि जागरूकता पैदा करना। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन बताते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार में कितने प्रकार की फसलें उपजाई जाती है। हम आपको विस्तार रूप से बताएंगे, बहुत ही बारीकी से समझा करके बताएंगे कि बिहार में कितने प्रकार की फसलें उपजाई जाती है। लेकिन इसके पहले थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग इंट्रोडक्शन जरूर लिख देंगे। क्या लिखेंगे कि बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है। मतलब कृषि प्रधान कहने का मतलब आप सभी लोग जानते होंगे कि जहाँ की अधिकांश जनसंख्या कृषि पर ही आश्रित होती है उसको कृषि प्रधान राज्य बोला जाता है। तो बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है। बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग छियानवे प्रतिशत भाग कृषि योग्य है। आंकड़ा आप लोग ध्यान रखिएगा, छियानवे प्रतिशत भाग कृषि योग्य है। यहाँ उपजाऊ मिट्टी है, साधारण वर्षा, सिंचाई की सुविधा, ऋतुओं की विविधता के आधार पर अनेक प्रकार की फसलें उपजाई जाती है। यानी कि यहाँ पर जो फसलें उगाई जाती है वह सिंचाई की सुविधा को देख करके, ऋतुओं को देख करके, उपजाऊ मिट्टी को देख करके, साधारण वर्षा के हिसाब से यहाँ की फसलें उपजाई जाती है। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कितने प्रकार की फसलें उपजाई जाती है। तो सबसे पहला जो होता है वह होता है भदई फसल। सबसे पहला भदई फसल, ये मई जून में बोई जाती है। भदई फसल के बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा कि यह मई जून में बोई जाती है और अगस्त सितंबर के महीने में काट लिया जाता है। यानी कि मई जून में बोया गया और अगस्त सितंबर में काट लिया गया, वह भदई फसल हो जाएगा। उदाहरण क्या क्या हो जाएगा? भदई धान हो जाएगा, ज्वार बाजरा हो जाएगा, मकई हो जाएगा, जूट हो जाएगा, सब्जियां, फल इत्यादि। तो उम्मीद करते हैं कि भदई फसल अगर आपसे पूछा जाता है तो आप लोग जरूर लिख लीजिएगा कि मई जून में बोया जाता है और अगस्त सितंबर में काट लिया जाता है। बस आप लोग इतना ही ध्यान रखिए, मई जून में बोया जाता है, अगस्त सितंबर में काट लिया जाता है। अब उसके बाद दूसरा फसल होता है अगहनी फसल। अगहनी फसल क्या होता है कि यह मध्य जून से, यानी कि जब आधा जून पार कर जाता है तो फिर मध्य जून से अगस्त तक इसको हम लोग बो सकते हैं। मध्य जून से अगस्त तक बोया जाता है और नवंबर दिसंबर के महीने में इसको काट लिया जाता है। नवंबर दिसंबर के महीने में इसको काट लिया जाता है। जैसे अगहनी धान हो गया, ज्वार बाजरा हो गया, अरहर हो गया, गन्ना हो गया इत्यादि। और जैसे ही अगहनी फसल काटा जाता है रबी फसल लगाया जाता है। तो अगहनी फसल के बारे में आपको हम बताएं कि नवंबर दिसंबर में इसको काटा जाता है और जैसे ही अगहनी फसल काटा जाता है रबी फसल को लगा दिया जाता है। ये अक्टूबर नवंबर महीने में बोई जाती है। अक्टूबर नवंबर के महीने में रबी फसल को बोया जाता है और गर्मी के आरंभ होते ही, यानी कि जैसे ही गर्मी शुरू होता है इसको काट लिया जाता है। इसकी प्रमुख फसल हो जाएगा गेहूं हो जाएगा, जौ हो जाएगा, दलहन हो जाएगा, दलहन में चना मटर, चना मटर मसूर, उसके बाद फिर तिलहन में सरसों, तीसी, तिल इत्यादि बहुत सारे उदाहरण रबी फसल के उदाहरण हो जाएंगे। तो रबी फसल आप लोग जरूर लिख लीजिएगा, अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और गर्मी के शुरुआत में इसको काट लिया जाता है। अब सबसे लास्ट होता है गर्मा फसल। तो गर्मा फसल के बारे में आप लोग ध्यान से समझिएगा। गर्मा फसल वहीं उगाया जाता है जहां पर कि गर्मी के दिन में भी सिंचाई की अच्छा सुविधा होता है। तो गर्मा फसल के बारे में हम लोग क्या लिख देंगे गर्मा फसल के बारे में लिखेंगे कि ये गर्मी के दिनों में वहीं उगाई जाती है जहां सिंचाई की अच्छा सुविधाएं होती है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग चारों के बारे में अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। सबसे पहले आपको बताए भदई फसल, उसके बाद अगहनी फसल, उसके बाद रबी फसल और उसके बाद गर्मा फसल। तो उम्मीद करते हैं कि जितने सारे भी क्वेश्चन आपको हम भूगोल में बताए सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब इसके बाद हम आपको आपदा प्रबंधन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताएंगे जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाएंगे, आप लोग ध्यान से समझिएगा। पहला क्वेश्चन है आपदा प्रबंधन का, भूकंप से बचाव के किन्हीं तीन उपायों को लिखें। भूकंप से बचाव के किन्हीं तीन उपाय को लिखना है कि भूकंप से कैसे बचा जा सकता है। तो जाहिर सी बात है हम लोग सबसे पहला लाइन क्या लिखेंगे कि भूकंप से बचाव के तीन उपाय निम्नलिखित है, इस प्रकार से लिखेंगे। उसके बाद पहला उपाय, पहला उपाय है कि भूकंप का पूर्वानुमान, यानी कि पहले से ही अनुमान लगा लेना कि भूकंप आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यंत्र हैं जिससे कि पहले से ही अनुमान लगाया जा सकता है कि भूकंप आने वाला है। तो भूकंप लेखी यंत्र के द्वारा भूकंपीय तरंगों का पूर्वानुमान किया जा सकता है और इस प्रकार से भूकंप से बचाव किया जा सकता है, क्योंकि अगर पहले ही किसी व्यक्ति को पता चल जाएगा कि भूकंप आने वाला है तो वह अपना सारा सामान, अपना बचाव का साधन, सब कुछ उत्तम व्यवस्था वो कर लेगा। इसलिए भूकंप का पूर्वानुमान भूकंप से बचाव के लिए सबसे पहला उपाय है। दूसरा है भवन निर्माण। भवनों का निर्माण भूकंप रोधी तरीकों के आधार पर किया जाना चाहिए, खासकर उन क्षेत्रों में जहां पर कि अधिक भूकंप आता है, जो क्षेत्र भूकंप प्रभावित क्षेत्र है। तो दूसरा उपाय क्या है? भवन निर्माण, भूकंप रोधी भवन का निर्माण करना चाहिए। और तीसरा उपाय है गैर सहकारी संगठनों का सहयोग। क्या है? गैर सहकारी संगठनों का सहयोग। भूकंपीय आपदा से निपटने के लिए गैर सरकारी संगठन का भी योगदान हो सकता है। ये संस्थाएं न सिर्फ राहत कार्य में मदद कर सकते हैं, बल्कि भूकंप के पहले लोगों को भूकंप विरोधी भवन निर्माण तथा भूकंप के समय तत्काल बचाव हेतु लोगों को प्रशिक्षित भी करते हैं। यानी कि जो गैर सहकारी संगठन होते हैं वो क्या करते हैं, लोगों को पहले तो प्रशिक्षित करते हैं कि किस प्रकार से भूकंप से बचा जाए। उसके अलावा क्या करते हैं कि भूकंप विरोधी जो भवन निर्माण होते हैं उसमें भी लोगों को सहायता प्रदान करते हैं। उसके अलावा जब भूकंप आता है तो उसको तत्काल किस प्रकार से बचाव किया जाए, इस पर भी सह-, गैर सहकारी संगठन काम करते हैं। तो तीन उपाय जिससे कि भूकंप से बचा जा सकता है। सबसे पहला बताया कि भूकंप का पूर्वानुमान, दूसरा भवन निर्माण और तीसरा गैर सहकारी संगठन का सहयोग। तो यही तीन उपाय है जिसके माध्यम से भूकंप से बचाव किया जा सकता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर क्वेश्चन है कि सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने के कारणों को संक्षेप में लिखिए। यह वाला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने के कारणों को संक्षेप में लिखना है, तो आप लोग ध्यान से समझिए। संचार व्यवस्था के बाधित होने के कई कारण हैं। सबसे पहला, जो कि बार बार हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बताते रहते हैं, केबल का टूट जाना। संचार व्यवस्था का बाधित होने का सबसे बड़ा कारण केबल का टूट जाना।
दूसरा, बिजली आपूर्ति का बाधित हो जाना। यदि बिजली ही नहीं रहेगा तो संचार व्यवस्था काम कैसे करेगा? तो पहला केबल टूट जाना, दूसरा बिजली आपूर्ति का बाधित होना। उसके अलावा अगला है कि संचार भवनों के ध्वस्त होने पर संचार यंत्रों का क्षतिग्रस्त हो जाना, यानी कि जिस भवन में संचार यंत्र रखे हुए हैं अगर वह भवन ही, वह मकान ही टूट जाए, वह मकान ही ध्वस्त हो जाए तो सारे संचार जो यंत्र रहेंगे वह क्षतिग्रस्त हो जाएंगे, इससे भी संचार व्यवस्था बाधित हो सकता है। और उसके अलावा चौथा है कि ट्रांसमिशन टावर का क्षतिग्रस्त हो जाना, यानी कि जिस टावर के द्वारा संचार व्यवस्था अच्छे तरीके से काम करता है उसको ट्रांसमिशन टावर बोलते हैं, वो वहीं अगर क्षतिग्रस्त हो गया तो भी संचार व्यवस्था बाधित हो जाएगा। तो संचार व्यवस्था के बाधित होने के चार प्रमुख कारण बताएं: केबल टूट जाना, बिजली आपूर्ति का बाधित होना, संचार भवनों का ध्वस्त हो जाना जिससे कि संचार यंत्रों का क्षतिग्रस्त हो जाना, और चौथा बताएं कि ट्रांसमिशन टावर का क्षतिग्रस्त हो जाना। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है कि आग लगने की स्थिति में क्या प्रबंधन करना चाहिए। आग लगने की स्थिति में क्या प्रबंधन करना चाहिए, यानी कि कहीं पर भी अगर आग लग जाए तो हम लोगों को क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला लिखेंगे कि आग लगने की स्थिति में निम्नलिखित प्रबंधन करना चाहिए। मत प्रबंधन कहने का मतलब कि क्या उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहला सबसे पहला उपाय कि आग में फंसे हुए लोगों को बाहर निकालना चाहिए, मतलब कि जितने सारे भी व्यक्ति आग में फंस गए हैं उनको किसी तरह से सुरक्षित उनको बाहर निकालना चाहिए। दूसरा, घायलों को प्राथमिक उपचार देकर के अस्पताल पहुंचाना चाहिए। सबसे पहले प्राथमिक उपचार दीजिए जो व्यक्ति घायल हो गए हैं और उसके बाद उनको अस्पताल पहुंचाइए। प्राथमिक उपचार में ठंडा पानी आप उन पर डालिए, जहां पर भी जिन व्यक्ति को आग से जल गया है वहां पर ठंडा पानी डालना चाहिए। बर्फ से उनको सहलाना चाहिए ताकि उनको आराम मिल सके, और बर्नोल जैसी प्राथमिक औषधि का उपयोग करना चाहिए। इससे क्या होता है कि जलन में राहत होती है। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी आपसे पूछा जाता है कि आग से जलने की स्थिति में प्राथमिक उपचार क्या करना चाहिए, तो ठंडा पानी डालना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट बोल देते हैं कि हॉस्पिटल पहुंचा देना चाहिए, जो कि बिल्कुल गलत है। ठंडा पानी डालना चाहिए या फिर बर्फ से उसको सहलाना चाहिए। चलिए उसके बाद अगला पॉइंट है कि आग के फैलाव को रोकना, यानी कि जब आग लगता है तो धीरे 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 करके वह फैलने लगता है, उसको वहां पर रोकना चाहिए कि किस प्रकार से आग को रोकें कि वह अधिक न फैले। उसके अलावा चौथा है कि अग्निशामक यंत्र को बुलाना ताकि जल्द से जल्द आग को बुझाया जा सके, अग्निशामक यंत्र को बुलाना। फिर पांचवा है कि यदि आग के कारण विद्युत शॉर्ट विद्युत शॉर्ट सर्किट हो गया है तो सबसे पहले बिजली लाइन को काटना, क्योंकि अगर शॉर्ट सर्किट हो गया है तो सबसे पहले बिजली लाइन को नहीं काटा गया तो क्या हो जाएगा कि शॉर्ट सर्किट से और अधिक आग लग जाएगा। इसलिए यदि आग के कारण विद्युत शॉर्ट शॉर्ट सर्किट हो गया है तो सबसे पहले बिजली को काटना। और उसके बाद फिर अगला पॉइंट हो जाएगा कि आग के समय यदि कोई व्यक्ति छत में ऊपर फंसा हो, आग के समय यदि कोई व्यक्ति छत में ऊपर फंस गया हो तो उसे बाहर से सीढ़ी लगा करके उतारने का कार्य करना, फिर हेलमेट या अग्नि प्रतिरोधी जैकेट पहन करके उसे बाहर निकालने का कार्य करना। या तो कोई व्यक्ति अगर छत पर फंस गया हो तो उसको हेलमेट पहन करके जाइए, अग्नि प्रतिरोधी जैकेट भी आते हैं वह पहन करके जाइए, उनको किसी तरह से छत पर से या फिर घर में से बाहर निकालना। तो आग से बचने के तरीके के बारे में हम आपको बताएं, कुल छः पॉइंट बताएं। दो नंबर का क्वेश्चन है, अगर आप छः पॉइंट ना लिख करके तीन चार पॉइंट भी अच्छे तरीके से लिख देते हैं तो आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, आपदा कितने प्रकार की होती है? आपदा कितने प्रकार की होती है, सबसे लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान रखिएगा। आपदा कितने प्रकार के होते हैं? तो आपदा दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक आपदा और दूसरा होता है मानव जनित आपदा। पहला प्राकृतिक और दूसरा मानव जनित आपदा। तो चलिए बारी बारी से हम आपको बताते हैं कि प्राकृतिक आपदा क्या है और मानव जनित आपदा क्या है। तो देख लीजिए, जो घटना प्रकृति के द्वारा दिया जाता है या फिर जहां पर भी घटना घटता है वह प्रकृति के द्वारा अगर हो तो उसको प्राकृतिक आपदा कहते हैं, और जो आपदा मानव के द्वारा दिया जाता है उसको मानव जनित आपदा कहते हैं। जैसे देख लीजिए, भूकंप हो गया, सुनामी हो गया, बाढ़ हो गया, सूखा हो गया, आंधी हो गया, तूफान हो गया, चक्रवात हो गया, बादल का फटना, यह सभी प्राकृतिक आपदा है। लेकिन मानव जनित आपदा की अगर बात करें तो आतंकवाद, लूटपाट, आग लगी, युद्ध, धार्मिक या जातीय दंगा जो होता है, बम विस्फोट होता है, यह सभी मानव जनित आपदा है, क्योंकि यह सभी मानव के द्वारा किए जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे कि आपदा कितने प्रकार के होते हैं। और उदाहरण के बारे में भी हम आपको बता दिए, अगर उदाहरण पूछता है तो उदाहरण भी आप लोग भली भांति समझ जाइएगा। उदाहरण से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन पूछा जाता है उदाहरण से कि बताइए कि निम्नलिखित में प्राकृतिक आपदा कौन है, निम्नलिखित में मानव जनित आपदा कौन है। तो अब हम आशा करते हैं कि आप लोग भली भांति लिख दीजिएगा और जितने सारे भी क्वेश्चन बताए सारे क्वेश्चन को आप लोग अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। तो चलिए आज का क्लास आपको यह कैसा लगा जल्दी से आप लोग बताइए, सारे क्वेश्चन आपको कैसे लगे, क्या नॉर्मल क्वेश्चन है या फिर ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जल्दी से जल्दी अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करिए। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।